हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप लोगों की तैयारी अच्छी चल रही होगी। तो चलिए बिना समय गवाए हुए आज के प्रश्नों को देखते हैं। आज का पहला प्रश्न जो कि क्वेश्चन नंबर 51 है, ईसा का क्रूसारोहण किसका प्रसिद्ध चित्र है? Option A Michelangelo, option B Salvador Dali, या फिर option C Leonardo da Vinci, option D Yamini Rai. बिल्कुल ठीक उत्तर होगा ऑप्शन बी सल्वाडोर डाली। साथ में आप लोगों को बता दें कि मेरे साथ आप लोग भी प्रश्नों को सॉल्व करते चलेंगे और लास्ट में बताएंगे कि किसके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। वीडियो की स्टार्टिंग में जो है 8 से 10 प्रश्न आसान है, लेकिन आगे के प्रश्नों का स्तर ठीक ठाक है, तो उम्मीद करता हूं कि लास्ट तक आप लोग देखेंगे। नेक्स्ट, बिष्णुपुर बांकुरा किस लिए प्रसिद्ध है? बिल्कुल ठीक उत्तर होगा ऑप्शन ए टेराकोटा टेम्पल, यानी कि टेराकोटा मंदिरों के लिए। नेक्स्ट, प्रकाश के प्राथमिक रंग हैं, कौन कौन से प्रकाश के प्राथमिक रंग? तो वह है लाल, नीला और हरा। आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट, किस विधि का प्रयोग प्रागैतिहासिक गुफा में नहीं है? मैं आप लोगों से बार बार यही कहता हूं कि बिल्कुल प्रश्न को आखिरी तक आप लोग पढ़ा करिए। देखिए लास्ट में दिया किस विधि का प्रयोग नहीं हुआ है, ठीक है। ऑप्शन देख लीजिए, option A wash, option B तैल, ऑप्शन सी स्प्रे, या फिर ऑप्शन डी उत्कीर्णन। तो देखिए इसको समझा देता हूं मैं। वॉश का इन्होंने प्रयोग नहीं किया है और तैल का कैसे प्रयोग किया है, तो ये जो जानवरों के चर्बी में रंग मिलाकर प्रयोग करते थे तो वहां ऑयल माध्यम का प्रयोग हो गया। उसके बाद ये लोग चित्रांकन करके और उसको रंग को फूंक देते थे, ठीक है, उस पे जाके ये उड़ के चिपक जाता था, तो ये स्प्रे माध्यम में आ जाएगा। और उत्कीर्णन, ये लोग जो है खुरच खुरच का चित्र बनाते थे, इसलिए गुफाओं को, तो हो गया उत्कीर्णन माध्यम का। तीन माध्यम का प्रयोग हुआ है लेकिन वॉश माध्यम का प्रयोग नहीं हुआ है, इसलिए ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट, दुनिया के सबसे महान चित्रकारों में गिने जाने वाले पाब्लो पिकासो की एक पेंटिंग फलों की टोकरी के लिए, फलों की टोकरी लिए लड़की अमेरिका में अभी हाल ही में हुई क्रिस्टी नीलामी में कितने रुपए में बिकी? बिल्कुल ठीक उत्तर होगा ऑप्शन ए 773 करोड़। नेक्स्ट, विज्ञापन में शब्द कैंपेन आया है, कहां से आया है? मल्टीपल टाइम नेट के एग्जाम में यह प्रश्न आया हुआ है। उत्तर होगा ऑप्शन डी मिलिट्री से। मिलिट्री के कैंप शब्द से कैंपेन शब्द बना है। नेक्स्ट, बुने हुए जामावार वस्त्र मुख्य रूप से किस प्रांत में बनाए जाते हैं? Option A Madhya Pradesh, option B Andhra Pradesh, option C Kashmir या फिर ऑप्शन डी आशा भट्ट। बिल्कुल ठीक उत्तर होगा ऑप्शन सी कश्मीर। नेक्स्ट, प्रसिद्ध जोर बंगला मंदिर कहाँ स्थित है? प्रसिद्ध जोर बंग, जोर बंगला मंदिर जो है यह विष्णुपुर बांकुड़ा में स्थित है। नेक्स्ट, इनमें से कौन बहुचर्चित इंस्टॉलेशन कलाकार है? बिल्कुल ठीक उत्तर होगा ऑप्शन सी विवान सुंदरम, रुमाना हुसैन और सोनिया। मैं इधर थोड़ा साइड हो जाता हूं, आप लोग देख लीजिए, ये सोनिया लिखा हुआ है। नेक्स्ट, दिल्ली ब्लू पॉटरी के लिए इनमें से कौन संस्थापक रहा? Option A Gurucharan Singh, option B Latika Kar, option C Christine Michaels या फिर ऑप्शन डी पी डी दरोज। बिल्कुल ठीक उत्तर होगा option A Gurucharan Singh. Next है क्यूबिस्ट पेंटर्स एस्थेटिक्स मेडिटेशंस वर्ष 1913 ईस्वी में प्रकाशित पुस्तक के लेखक कौन हैं? Option A Eugene Figuier, option B Guillaume Apollinaire, option C Pablo Picasso या फिर ऑप्शन डी स्टेला कैमरिस। बिल्कुल ठीक उत्तर होगा option B Guillaume Apollinaire. Next, the smoker man with pipe किसके द्वारा बनाई गई क्यूबिस्ट पेंटिंग है? ऑप्शन ए फ्रांसीसी कलाकार जीन मेटजिंगर, ऑप्शन बी इटाली कलाकार Leonardo da Vinci, option C Spanish कलाकार पाब्लो पिकासो या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल ठीक उत्तर होगा ऑप्शन ए फ्रांसीसी कलाकार जीन मेटजिंगर। नेक्स्ट, विश्व का सबसे बड़ा नीलामी घर है? Option A Christie's, option B Sotheby's, option C Stockholm या फिर ऑप्शन डी डोरोथम। बिल्कुल ठीक उत्तर होगा ऑप्शन ए क्रिस्टीज। क्रिस्टीज की नीलामी घर कहां पर है कमेंट बॉक्स में आप लोग बताएंगे, और जिन्हें भी नहीं पता होगा कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, मैं वहीं आंसर कर दूंगा। नेक्स्ट, तबला और सितार के आविष्कारक हैं? Option A Amir Khusro, option B Nizamuddin Auliya, option C Abdul Qadir Badayuni, option D Asaf-ud-Daula. बिल्कुल ठीक उत्तर होगा ऑप्शन ए अमीर खुसरो।
नेक्स्ट, लखनऊ में इमामबाड़ा का निर्माण किसने कराया था? Option A Asaf Uddaula, option B Qutubuddin, option C Hoshang Shah Aibak या फिर ऑप्शन डी जलालुद्दीन खिलजी। बिल्कुल ठीक उत्तर होगा option A Asaf Uddaula. Next, Swiss मूर्तिकार अल्बर्टो जेकोमेत्ती किस आंदोलन से हैं या किस वाद से संबंधित हैं? बिल्कुल ठीक उत्तर होगा ऑप्शन बी सरलिज्म या सूरियलिज्म जिसको बोला जाता है, ठीक है। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश ललित कला एकेडमी के प्रथम अध्यक्ष थे। बिल्कुल ठीक उत्तर होगा option C doctor Sampurnanand. Next, Lucknow में यूपी वर्किंग आर्टिस्ट एसोसिएशन की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन देख लीजिए। ऑप्शन ए है उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी, ऑप्शन बी उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी, ऑप्शन सी दो हज़ार ईस्वी या फिर ऑप्शन डी उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी। बिल्कुल ठीक उत्तर होगा ऑप्शन सी सन दो हज़ार ईस्वी में। नेक्स्ट, विश्व प्रसिद्ध एफिल टावर के वास्तुकार हैं। Option A Stephen Sauvestre, option B Philip Johnson, option C Frank Gehry या फिर ऑप्शन डी माया लिन। बिल्कुल ठीक उत्तर होगा option A Stephen Sauvestre. Next है, एडवर्ड माने का जन्म किस वर्ष में हुआ था? ऑप्शन ए 1842 ईस्वी, ऑप्शन बी 1918 ईस्वी, ऑप्शन सी 1630 ईस्वी या फिर ऑप्शन डी 1832 ईस्वी। बिल्कुल ठीक उत्तर होगा ऑप्शन डी 1832 ईस्वी। और एडवर्ड माने का जन्म जो है किस देश में हुआ था कमेंट बॉक्स में आप लोग बताएंगे, और जिन्हें भी नहीं पता होगा कमेंट बॉक्स में ही पूछ लेगा, मैं वहीं आंसर कर दूंगा। नेक्स्ट, किसने कहा था कला सत्य का प्रतिबिंब है? Option A Rabindranath Tagore, option B Plato, option C Ruskin या फिर ऑप्शन डी क्रोचे। बिल्कुल ठीक उत्तर होगा option B Plato. Next, painting में प्रकाश व्यवस्था के लिए प्रसिद्ध कलाकार हैं। आंसर होगा option B Rembrandt. Next, Uttar Pradesh कलाकार संघ की स्थापना कब की गई थी? ऑप्शन देख लीजिए। ऑप्शन ए है 1936 ईस्वी, ऑप्शन बी उन्नीस सौ चौवन ईस्वी, ऑप्शन सी 2005 ईस्वी या फिर ऑप्शन डी उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी। बिल्कुल ठीक उत्तर होगा ऑप्शन ए 1936 ईस्वी। नेक्स्ट, हिंदी भाषा का प्रथम समाचार पत्र था, कौन सा था? ऑप्शन ए होगा उदंत मार्तंड। और यह कहाँ से प्रकाशित हुआ था कमेंट बॉक्स में आप लोग बताएंगे, और जिन्हें भी नहीं पता होगा कमेंट बॉक्स में पूछ लेगा, मैं वहीं आंसर कर दूंगा। वीडियो के बिल्कुल स्टार्टिंग में ही मैंने बोला था कि आगे के प्रश्न जो है उनका स्तर ठीक ठाक मिलेगा आप लोगों को। नेक्स्ट, ब्लॉक प्रिंटिंग के लिए प्रसिद्ध है, कौन सा जगह ब्लॉक प्रिंटिंग के लिए प्रसिद्ध है? उत्तर होगा ऑप्शन बी फर्रुखाबाद। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश में स्वच्छ भारत मिशन के ब्रांड एम्बेसडर हैं, कौन है स्वच्छ भारत मिशन के? आंसर होगा option B Akshay Kumar. Next, Edward Manet थे, यथार्थवादी कलाकार थे, प्रभाववादी कलाकार थे, घनवादी कलाकार थे, या फिर ऑप्शन डी ए और बी दोनों, यानी कि यथार्थवादी और प्रभाववादी दोनों। तो यह जो है यथार्थवादी और प्रभाववादी दोनों वाद से संबंधित कलाकार हैं एडवर्ड माने। आंसर होगा option D. Next, graphic design भाग नहीं है, किसका भाग नहीं है? ऑप्शन देख लीजिए, ऑप्शन ए विज्ञापन कला का, ऑप्शन बी कहानी का, ऑप्शन सी व्यावसायिक कला का, या फिर ऑप्शन डी प्लास्टिक कला का। बिल्कुल ठीक, आपसे पूछा जा रहा है कि ग्राफिक डिजाइन भाग नहीं है, आंसर होगा ऑप्शन डी प्लास्टिक कला का। नेक्स्ट, एक्रेलिक रंग की योग्यता है, एक्रेलिक रंग की योग्यता क्या है? विकल्प ऐसे प्रश्नों को हमेशा विकल्प पढ़ के आप लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है, जल्दीबाजी नहीं करेंगे। देर से सूखना, तो ये बिल्कुल ठीक नहीं, यह जो है जल्दी सूख जाता है, जल्दी से सूखना विकल्प बी दिया गया है तो इसी को सही मानते हैं, लेकिन और भी विकल्प आप लोगों को पढ़ लेना चाहिए। ऑप्शन सी है रंग विन्यास उन्नयन के लिए प्रयोग, या फिर ऑप्शन डी ड्राइंग के लिए उपयोग। तो जो सबसे सटीक आंसर है, इसकी योग्यता की बात करा जा रहा है, विशेषता की, तो यह जल्दी से सूखता है, इसलिए वर्तमान समय में सबसे ज्यादा प्रयोग होने वाला जो माध्यम है वो है एक्रेलिक माध्यम। तो ये भी आप लोग ध्यान में रखे रहेंगे। और एक्रेलिक रंग की खोज किसने और कब की थी, कमेंट बॉक्स में आप लोग बताएंगे, और जिन्हें भी नहीं पता होगा कमेंट बॉक्स में ही पूछेगा, मैं वही आंसर कर दूंगा। नेक्स्ट, जल रंग चित्रकारी किस पर उपयुक्त है? ऑप्शन ए लकड़ी, ऑप्शन बी हस्त निर्मित कागज, ऑप्शन सी कैनवास, या फिर ऑप्शन डी लेदर। बिल्कुल ठीक, उत्तर होगा ऑप्शन बी हस्त निर्मित कागज। इसको इंग्लिश में हैंडमेड पेपर भी लिख कर आता है, ठीक है, तो इसको भी ध्यान में रखे रहेंगे, हैंडमेड पेपर भी लिख कर आता है। नेक्स्ट, डीटीपी का फुल फॉर्म क्या है? बिल्कुल ठीक, आंसर आप लोग बता देते हैं। कई बार यह प्रश्न जो है जीएस में भी पूछ लिया जाता है या फिर कंप्यूटर से रिलेटेड प्रश्न भी आते हैं, तो वहां पे यह फुल फॉर्म से संबंधित प्रश्न पूछा जाता है। उत्तर होगा ऑप्शन सी डेस्कटॉप पब्लिशिंग। जिन्हें भी नहीं पता है स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट, हिंदी ग्रंथ रामचरितमानस एक अमृता द्वारा, अमृता राय द्वारा रचित और दूसरा नरोत्तम कवि द्वारा रचित है, मानचरित, ठीक है। में कहाँ के भित्ति चित्रों का साक्ष्य का उल्लेख है? बिल्कुल ठीक, उत्तर होगा ऑप्शन ए आमेर के मानसिंह महल। नेक्स्ट, प्रसिद्ध नर्तकी का चित्र किस शैली का है? ऑप्शन ए जयपुर शैली, option B Alwar, option C Amer या फिर ऑप्शन डी किशनगढ़। बिल्कुल ठीक, अच्छा प्रश्न है और आसान भी है, उत्तर होगा ऑप्शन बी अलवर शैली। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से राजस्थानी शैली की विशेषता नहीं है। अब जब यहाँ पे मैं आप लोगों से लगभग जो भी क्लास में लेता हूँ उसमें एक दो प्रश्न ऐसे नहीं वाले आते हैं, यानी कि आप लोग पेपर देने जाएंगे 125 प्रश्नों का सेट है तो उसमें कम से कम 3 से 4 प्रश्न ऐसे होंगे जिसके प्रश्न के बिल्कुल आखिरी में नहीं शब्द दिया रहेगा, ठीक है। तो इसको आप लोग बहुत सावधानी से प्रश्नों को पढ़िएगा, हड़बड़ी में यही एक दो प्रश्न जो है आपको सिलेक्शन से बाहर करते हैं या सिलेक्शन दिलाते हैं, ठीक है। तो बहुत सावधानी से, और ये प्रश्न सबको आ भी रहे होते हैं लेकिन जल्दीबाजी में प्रश्न गलत होते हैं, तो इसको सावधानी से पहले आप पढ़ेंगे इसके विकल्प। राजस्थानी शैली की विशेषता नहीं है, स्वतंत्र चित्रांकन, ऑप्शन बी एक चश्म चेहरे, ऑप्शन सी देश काल की अनु-, अनुरूपता या फिर ऑप्शन डी स्याह कलम के चित्रों का विकास। तो बिल्कुल ठीक उत्तर होगा ऑप्शन डी स्याह कलम के चित्रों का विकास। यह राजस्थानी शैली की विशेषता नहीं है और आप लोग गेस कर ले गए होंगे कि यह जो है मुगल शैली के चित्रों की विशेषता है और मुगल शैली में स्याह कलम के चित्रों का विकास किस राजा के समय में हुआ था, यह भी प्रश्न आप लोगों से कम पूछा जाता है एग्जाम्स में, तो कमेंट बॉक्स में बताइए कि किस राजा के समय में स्याह कलम के चित्रों का विकास हुआ था मुगल शैली में। और जिन्हें भी नहीं पता है कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिए, इग्नोर ना करिएगा, मैं आंसर कर दूंगा। नेक्स्ट, हरेन दास कौन थे? ऑप्शन ए चित्रकार, ऑप्शन बी मूर्तिकार, ऑप्शन सी ग्राफिक आर्टिस्ट या फिर ऑप्शन डी कवि। बिल्कुल ठीक उत्तर होगा option C graphic artist. Next है, अमूर्त कला क्या है? अमूर्त कला विकल्प देख लीजिए। ऑप्शन ए कला की प्रतिछाया, ऑप्शन बी कला संप्रेषण, ऑप्शन सी अरूपवादी या फिर ऑप्शन डी कला की प्रस्तुति। बिल्कुल ठीक, जैसा कि अमूर्त आप लोगों को दिया गया है तो जहां पे रूप ना, रूप को नहीं आ, आ, प्रदर्शित किया जाए वही अमूर्त है, तो अरूपवादी जिसका कोई रूप नहीं है वही अमूर्त कला है। नेक्स्ट, दाढ़ी व जुल्फों के श्वेत बालों से आवृत नारंगी हंसमुख चेहरा, सफेद खाती खादी कुर्ता, पायजामा पहने, नंगे पैर, लंबे कद का, लंबा डग भरता व्यक्तित्व तो किसकी पहचान है? यानी कि यह किस कलाकार का हुलिया आपको बताया जा रहा है। और आने वाले एग्जाम्स में ऐसे प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। ऑप्शन देख लीजिए, option A Abanindranath Tagore, option B Rabindranath Tagore, option C Yamini Rai या फिर option D M F Husain. बिल्कुल ठीक उत्तर होगा option D M F Husain. Next है, गढ़वाल पेंटिंग किसकी पुस्तक है? Option A Maularam, option B Mukundilal barrister, option C Anand Kumar Swami या फिर ऑप्शन डी जेसी फ्रेंच। बिल्कुल ठीक उत्तर होगा ऑप्शन बी मुकुंदीलाल बैरिस्टर। और यहाँ पर आप लोग बताएंगे कि आनंद कुमार स्वामी का पूरा नाम क्या है, फुल नेम से भी संबंधित प्रश्न आ रहे हैं, और जेसी फ्रेंच का पूरा नाम क्या है, कमेंट बॉक्स में आप लोग बताइए। जिन्हें भी नहीं पता होगा कमेंट बॉक्स में ही पूछ लेगा, मैं वहीं आंसर कर दूंगा। नेक्स्ट, के एस कुलकर्णी का संबंध किस शहर से रहा है? बिल्कुल ठीक उत्तर होगा option A Banaras. Next, Gandhara कला शैली किस कला शैली से प्रभावित थी? ऑप्शन ए यूरोपीय कला, ऑप्शन बी ग्रीक कला, ऑप्शन सी रोमन कला या फिर ऑप्शन डी प्रागैतिहासिक कला। बिल्कुल ठीक उत्तर होगा ऑप्शन बी ग्रीक कला। नेक्स्ट, गेरू है। Option A pastel, option B भूमिज रंग, ऑप्शन सी जल रंग या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। उम्मीद करता हूं आप लोग गेस कर ले गए होंगे। यह भूमि से प्राप्त होता है, यह एक भूमिज रंग है। नेक्स्ट, सौंदर्य शास्त्र क्या है? बिल्कुल ठीक, सुंदरता का दर्शन ही सौंदर्य शास्त्र है। आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट, कला क्या है नामक पुस्तक किसने लिखी है? आंसर होगा ऑप्शन सी लियो टॉल्स्टॉय। और इसको इंग्लिश में क्या लिखकर आता है? What is art. कई बार प्रश्न में इसका टाइटल चेंज करके आपको चेंज क्या वो सही ही है, what is art लिख कर आता है। और इसको कभी-कभी हिंदी में कन्वर्ट करके लिख आता है कि कला क्या है नामक पुस्तक किसने लिखी है। नेक्स्ट है, इनमें से कौन एक दृश्य कला द्विआयामी है? बिल्कुल ठीक उत्तर होगा ऑप्शन ए चित्र। इसको समझ लीजिए, चित्र की लंबाई और चौड़ाई, केवल लंबाई और चौड़ाई मापी जाती है, इसकी थिकनेस नहीं मापी जाती है, इसलिए यह द्विआयामी यानी कि टू डी आर्ट होता है। साथ में आप लोगों को बता दें कि यहाँ पे मूर्ति कला की बात करें तो लंबाई, चौड़ाई और मोटाई तीनों नापी जा सकती है। अधिष्ठापन कला यानी कि इसको इंस्टॉलेशन आर्ट भी बोलते हैं या संस्थापन कला ही बोलते हैं, इसकी भी लंबाई, चौड़ाई और थिकनेस मापी जा सकती है। साथ में बर्तन की भी लंबाई, चौड़ाई और मोटाई तीनों आप लोग माप सकते हैं, तो यह थ्री डी आर्ट हो जाता है।
एवं एक बात समझ लीजिएगा कि 2D धरातल पे 3D चित्र बनाए जाते हैं चित्रकार के द्वारा, बिल्कुल आशा आभास कराना संभव है, लेकिन यह 3D आर्ट होता नहीं है, यह आभास कराया जाता है, ठीक है। तो समझ के चलिएगा, इसको कंफ्यूज नहीं होइएगा। नेक्स्ट, स्पाइन का अर्थ है ऑप्शन ए पुस्तक की चौड़ाई, ऑप्शन बी पुस्तक की मोटाई, ऑप्शन सी माफ कीजिएगा ऑप्शन बी है पुस्तक की ऊंचाई, ऑप्शन सी पुस्तक की मोटाई, या फिर ऑप्शन डी पुस्तक का कवर। बिल्कुल ठीक, उत्तर होगा ऑप्शन सी पुस्तक की मोटाई को जो है स्पाइन बोलते हैं। आप लोगों के पास बुक होगी, उसकी थिकनेस देख लीजिए और उसके थिकनेस के पीछे साइड पे लिखा रहता है आर्टिस्ट वगैरह, लेखक वगैरह का नाम लिखा रहता है, तो वो आप लोग को देख के समझ लीजिए। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस तत्व का संबंध डिजिटल स्कैनर से है? बिल्कुल ठीक, उत्तर होगा option A C C D. Next, Italian भाषा का एक शब्द जो प्रायः बाल ईसा मसीह के लिए विशेष रूप से प्रयुक्त होता है वह शब्द क्या है? ऑप्शन ऑप्शन देख लीजिए, option A bambino, option B बाउली, ऑप्शन सी बालकनी, या फिर ऑप्शन डी बरोक। बिल्कुल ठीक, उत्तर होगा ऑप्शन ए बाम्बिनो। नेक्स्ट, निम्न में से किसे पोर्ट्रेट्स चित्रकार के रूप में जाना जाता है? बिल्कुल ठीक, उत्तर होगा ऑप्शन डी फ्रांस हाल्स। और इनका एक फेमस चित्र है हंसता हुआ घुड़सवार, यानी कि लाफिंग कैवेलियर, तो उस वो भी परीक्षा में अक्सर करके आता है, उसको भी आप लोग ध्यान में रखे रहेंगे। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने प्रसिद्ध एचिंग द जाइंट का निर्माण किया था? बिल्कुल ठीक, उत्तर होगा option C Francisco de Goya. तो इस वीडियो में लगभग हम लोगों ने 50 प्रश्नों को डिस्कस किया, उसमें से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं कमेंट बॉक्स में बताइए। उम्मीद करता हूं कि आज की क्लास आप लोगों को पसंद आई होगी, और पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करें। Thank you so much, thanks for watching.